नमस्कार, HD news देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ गौरी रानी। झारखंड विधानसभा का बजट सत्र चल रहा है और बजट सत्र का चौथा दिन है, जहां सदन में वित्तीय वर्ष 2024-25 के बजट पर चर्चा होनी है। एक तरफ विपक्ष का कहना है कि यह बजट निराशाजनक और कॉपी पेस्ट बजट है, तो दूसरी तरफ सत्ता पक्ष का कहना है कि सभी वर्गों को ध्यान में रखकर गरीबों का बजट बनाया गया है। तो वहीं आपको बता दूं कि आज चौथे दिन भी सदन की कार्रवाई शुरू होने से पहले विपक्ष सीधे तौर पर जेपीएससी पेपर लीक मामले की सीबीआई जांच की मांग पर अड़ा रहा। तो एक तरफ सत्ता पक्ष की कांग्रेस विधायक दीपिका पांडे सीधे तौर पर कह रही हैं कि ये मामला जो कांग्रेस के नेता दूसरे दल में जा रहे हैं, चाहे वो झारखंड की बात कर ले, हाल ही में कांग्रेस सांसद गीता कोड़ा बीजेपी ज्वाइन की, तो दूसरी तरफ बिहार में भी एक राजद और दो कांग्रेस के जो विधायक हैं वो बीजेपी ज्वाइन किए हैं। और जिस तरीके से हिमाचल में कांग्रेस बीजेपी में शामिल हुए हैं, तो सीधे तौर पर दीपिका पांडे का ये कहना है कि इस पर चिंतन और मंथन करने की ज़रूरत है कि आखिर किसका डर है जो विधायक और नेता हैं वो दूसरे दल में जा रहे हैं। देश में ईडी और सीबीआई का डर इतना बढ़ गया है कि अब जो नेता हैं वो दूसरे दल में जा रहे हैं। तो क्या कुछ कह रहे हैं सत्ता पक्ष और विपक्ष के विधायक, सुनिए।
कि युवाओं को न्याय मिले। मुद्दा मेरा एक ही है कि जेएसएससी फेयर एग्जाम कंडक्ट करे। मुद्दा मेरा एक ही है कि जेपीएससी से लेकर जेएसएससी के तमाम परीक्षाओं के जो है सीबीआई जांच हो। यदि ये सरकार ये नहीं करती है तो इसका मतलब कहीं ना कहीं दाल में कुछ काला है। अब मैं कहूँगा कि दाल ही पूरा काला है। यहाँ के जो सरकार है वो युवाओं को नौकरी देने के लिए एकदम सीरियस नहीं दिख रहे हैं। इससे बड़ा मुद्दा, इससे ज्वलंत मुद्दा और प्रदेश में कुछ नहीं हो सकता। इसी की मांग हम लोग पुनः आज फिर विधानसभा में रखेंगे।
के नौजवान है के जो संघर्ष है, उस संघर्ष के साथ भारतीय जनता पार्टी खड़ी है। और यह संघर्ष है जो जिस प्रकार से नौजवानों का रोजगार सृजन की दिशा में ये सरकार लगातार भ्रमित करने का काम किया है। जेएसएससी की परीक्षा में धांधली जो हुई है उसकी सीबीआई जांच कराने की मांग। अभी कल ही सरकार ने अपना चुनावी बजट पेश किया और उस बजट में किसी भी रूप में प्रदेश के नौजवानों के बारे में, उनके स्किल्ड के बारे में किसी प्रकार का विचार नहीं किया गया है। तो ऐसे सारे मुद्दों को लेकर के हम सदन के बाहर और सदन के अंदर युवाओं की भावना को, अबुआ आवास के बारे में हमने ही आज प्रश्न लाया है। सरकार सीधे मुंगेरी लाल के हसीन सपने के साथ ये राज्य की जनता को भ्रमित करने का काम कर रही है और इस प्रकार की जो सत्ता संरक्षण में भ्रष्टाचार चल रहा है, इन सारे विषयों को हम सदन के अंदर लाएंगे।
गड़बड़ी नजर आ रही है, तो कांग्रेस नाराजगी काफी ज्यादा है लोगों में।
नाराज आप लोग थे और असर वहां दिख गया हिमाचल में।
देखिए, ऐसा है कि सिर्फ हिमाचल और झारखंड और सभी जगहों की बात की सिर्फ बात नहीं है, सभी जगह पूरे देश में लोग क्यों, कैसे, किस परिस्थिति में जा रहे हैं वो किसी से छुपा हुआ नहीं। आप लोगों का सवाल ये होना चाहिए कि क्या ईडी और सीबीआई और अन्य प्रकार की चीज़ों का बहुत डर हो गया है क्या? क्या लोग अपने लालच की वजह से फैसले ले रहे हैं क्या? तो ये सवाल मुझे लगता है कि अब मीडिया को कम से कम ये सब सवाल शुरू करना चाहिए।
लेकिन मैडम जहाँ पर आपकी सरकार है वहाँ भी विधायक को नहीं बचा पा रहे हैं, हरियाणा पुलिस उठा के ले जा रही है जैसा वहाँ के मुख्यमंत्री बोल रहे हैं।
अब सीआरपीएफ की बात हो रही है, हरियाणा वहाँ की पुलिस नहीं, सेंट्रल के माध्यम से काम हो रहा है।
तो हिमाचल पुलिस भी तो होगी ना।
ये समय इस बात को भी समझने का है और जानने का है कि आखिर किस परिस्थिति में और किस दबाव में हमारी पार्टी चिंतन तो ज़रूर कर रही है, ऐसा नहीं है।
चिंतन तो मैडम यही भी करने का है कि सत्ता में रहने के बाद भी इतने विधायक नाराज हो रहे हैं तो आलाकमान सुन नहीं रहे क्या?
नहीं, ऐसा देखिए, सत्ता में है इसलिए नाराज़गी हो रही है, है ना? सत्ता में है इसलिए नाराज़गी हो रही है, सबकी उम्मीद है, कुछ अपेक्षाएं हैं, उसकी वजह से नाराज़गी हो रही होगी।
आप लोग की जो उम्मीद थी कब पूरी होगी?
देखिए, हम लोगों का जो भी उम्मीद था, जिस वजह से था, वो यहाँ झारखंड की मीडिया से भी छुपा हुआ नहीं है। कांग्रेस में जो अगर बदलाव होते तो कांग्रेस के हित में होता, यहाँ के लोगों के हित में होता। आज देखिए, आज सबसे बड़ी समस्या रोजगार है, उसको लेकर के हम लोग क्या कर पा रहे हैं? ऐसे हाथ पे हाथ धरे रखने और षड्यंत्र के तहत मामले कोर्ट में चले जाएं, पेपर लीक हो जाए, तो इन सब बातों को लेकर के अनरेस्ट तो है ना। तो इन सब चीज़ों का भी इस पर भी विचार करने का समय है। और नाराज़गी है तो हम अपनी पार्टी के अंदर हमने अपनी बात रखी है।
जो कांग्रेस की विचारधारा है वो क्या कांग्रेस के विधायक नहीं समझ पा रहे हैं?
कांग्रेस की विचारधारा कांग्रेस विचार खूब अच्छे से समझ पा रहे हैं, लेकिन जब उस विचारधारा के विपरीत आपके अपने पर्सनल कुछ क्रियाकलाप होते हैं तब आप इस तरह की परेशानी में पड़ रहे हैं।
ठीक है।
तो बजट सत्र के चौथे दिन भी सदन के भीतर और बाहर हंगामा देखने को मिल रहा है, जहां प्रमुख विपक्षी party BJP JPSC paper leak मामले को लेकर सीबीआई जांच पर अड़ा है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। तमाम और खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें the HDNews।